नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप UP POLICE Join करने के बाद कुछ स्पेशल फोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि कुछ केंद्र की जॉब होती है और कुछ होती है यहाँ पे राज्य सरकार की। जैसे कि अगर मैं केंद्र सरकार में बात करूँ तो जैसे आप CBI Join करना चाहते हैं, NIA Join करना चाहते हैं या NSG वगैरह Join करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम स्टेट की बात करें तो स्टेट में जैसे आपका STF होता है, ATS होता है, LIU होता है, सीबीसीआईडी होता है, तो इन सभी को आप किस तरीके से Join कर सकते हैं और आपके पास क्या अपॉर्चुनिटी होती है और इसका क्या प्रोसीजर होता है, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ कि किस किस तरीके से किस किस को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती है और कितने साल तक आप इसमें रह सकते हैं। तो पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए और आप सभी को ये चीज़, सारी चीज़ें क्लियर हो पाएँ कि किस तरीके से इसका प्रोसीजर क्या होता है और क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली ऐसी ही अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं। तो देखिए आप सभी को बता दें कि जब आप UP POLICE Join कर लेते हैं तो आप सभी जानते हैं कि राज्य सरकार की जॉब है, स्टेट गवर्नमेंट जॉब है। तो यहाँ पे आप सभी के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी होती हैं, केंद्र में भी जा सकते हैं और राज्य सरकार में जितनी बार पैरा मतलब जो स्पेशल फोर्सेस होती हैं उन्हें आप Join कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूँगा आपकी केंद्र सरकार की जो आपकी NSG होती है या CBI होती है और NIA वगैरह जो आपकी होती हैं, अगर आप उसे Join करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए मैं आप सभी को बता दूं कि जितनी बार केंद्र सरकार में ऐसी जो भी मांगें आती हैं, क्योंकि इसके लिए जब डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होता, डायरेक्ट भर्ती नहीं होती, तो उसका क्या होता है कि उसके लिए जितनी बार पद जो होते हैं रिक्त होते हैं उनकी जो डिटेल है वो सभी राज्यों को भेज दी जाती है कि हमें आपके विभाग से इतने लोगों की ज़रूरत है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इतने कैंडिडेट के लिए आप आवेदन मांग सकते हैं। तो उनके द्वारा ये जो ब्यौरा होता है वो सभी स्टेट को भेजा जाता है। जैसे कि मान के चलिए कि एक बार में NSG कमांडो के लिए सौ वैकेंसी निकलती हैं, सौ पद खाली हैं, तो वो पूरे क्या होंगे, पूरे देश में सभी राज्यों को बांट दिए जाएंगे। और उत्तर प्रदेश के लिए भी मांग आएगी, जैसे मान के चलिए उत्तर प्रदेश के हिस्से में बीस पद आते हैं तो यहाँ पे भी वो मांग के लिए बोल दिया जाएगा कि आपसे इतने आवेदन मांगे जाते हैं। तो होता क्या है, हमारे पुलिस हेडक्वार्टर में आएगा और उसके बाद जितने बार डिस्ट्रिक्ट हैं सभी जिलों को जिला प्रमुख हैं उनको भेज दिया जाएगा, जो भी आपके एसपी एसएसपी रहेंगे उनके पास भेज दिया जाता है। और उसके बाद क्या होता है कि सभी को बता दिया जाता है, तो सभी से आवेदन मांगे जाते हैं, जो भी उसमें इंटरेस्टेड होता है वो उसके लिए आवेदन करता है और उसके बाद उनकी छंटनी होती है और छंटनी होने के बाद उनमें से जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होता है उन्हें वहाँ पे भर्ती कर लिया जाता है। तो इसी तरीके से राज्य का होता है कि राज्य में भी मांग आती है, जैसे ATS, STF वगैरह, इनकी सीमित संख्या है बहुत, और इसी के लिए जब मांग आती है तो सभी जितनी बार डिस्ट्रिक्ट हैं उन सभी डिस्ट्रिक्ट को उसके पत्र भेज दिए जाते हैं और जो भी उसके लिए आवेदन करता है उसकी छंटनी हो जाती है। छंटनी होने के बाद जो भी एलिजिबल होता है उन्हें भर्ती कर लिया जाता है। तो दोनों का लगभग लगभग सेम ही प्रोसीजर है। होता क्या, देखिए मैं आप सभी को बता दूं कि इसमें भर्ती होने का सिर्फ एक तरीका होता है, वो होता है आपका डेप्यूटेशन। डेप्यूटेशन का मतलब है प्रतिनियुक्ति। प्रतिनियुक्ति को अगर मैं डिफाइन करूं तो प्रतिनियुक्ति का मतलब होगा एक निश्चित समय के लिए आपको उसमें नियुक्ति दी जाती है उस विभाग में, और उसके बाद आप क्या होता है, जब आपकी समय सीमा ख़त्म हो जाती है दोबारा से आप अपने मूल विभाग में वापस आ जाते हैं। जैसे कि UP POLICE से मान के चलिए अगर आपने NIA Join किया तो आपको तीन साल के लिए डेपुटेशन पर रखा जाता है। तीन साल की प्रतिनियुक्ति की जो सीमा होगी जब वो ख़त्म हो जाएगी तो आपको दोबारा से UP POLICE में भेज दिया जाएगा। तो ये सिस्टम होता है। हालांकि होता क्या है कभी कभी कि NIA जैसे आपने तीन साल के लिए प्रतिनियुक्ति के लिए आपको रखा गया, उसके बाद कभी-कभी एक्सटेंशन मिल जाता है, एक या दो साल का मिल जाता है, लेकिन वो डिपेंड करेगा सामने वाली एजेंसी पर जिसने आपको हायर किया है, यानी जिसने आपको प्रतिनियुक्ति दी है वो आपके एक्सटेंशन को आगे बढ़ाते हैं या नहीं बढ़ाते हैं। तो कभी-कभी कुछ केसेस में ऐसा हो जाता है कि आपके एक दो साल आगे बढ़ जाती है, यानी तीन से पाँच साल तक वहाँ पर आप प्रतिनियुक्ति पर रह सकते हैं। इसी तरीके से राज्य में होता है, लेकिन राज्य में एक विभाग ऐसा होता है LIU, लोकल इंटेलिजेंट यूनिट, आप सभी को I hope कि पता होगा। तो जो राज्य में हर एक डिस्ट्रिक्ट होगा, होगा उसमें LIU एक्टिव रहती है जो कि लोकल इंटेलिजेंस का काम करती है। तो उसमें जब आप जाते हैं तो UP POLICE सिविल वाले कैंडिडेट जाते हैं, सिविल पुलिस वाले जो होते हैं, तो आप सभी को बता दें कि जब आप LIU में चले जाते हैं तो सामान्य तौर पे वहाँ पे वापस नहीं आ पाते, यानी अन्य किसी में अगर आप जाते हैं तो वहाँ से वापस आने का डेपुटेशन का तरीका है, लेकिन अगर आप LIU में जाते हैं तो LIU में आप परमानेंट फिर LIU में ही रहते हैं, पूरी लाइफ टाइम आप उसी में जॉब करते हैं। तो LIU का ये फंडा है। बाकी के जितने बार विभाग होते हैं, ATS, STF वगैरह होते हैं, तो वहाँ पे भी डेपुटेशन का ही प्रोसीजर फॉलो किया जाता है और वहाँ पे जब आपकी डेपुटेशन की समय सीमा ख़त्म होती है तो आपको वापस भेज दिया जाता है। तो ये तो हो गया जाने का तरीका, डेपुटेशन का ही एकमात्र तरीका है कि आप ऐसे विभागों विभागों में जा सकते हैं। अब मैं बात करूँ सैलरी वगैरह की, तो देखिए जब आप किसी भी विभाग में जाएंगे, जैसे कि मान के चलिए आपने NIA के लिए अप्लाई किया, डेपुटेशन पर आप NIA पे NIA में चले जाते हैं तीन साल के लिए, तो वहाँ पे जितनी बार जो भी सैलरी होगी वो NIA की तरफ से आपको दी जाएगी। जो भी एक NIA के कांस्टेबल को जो सैलरी मिलती है, जो भत्ते मिलते हैं, वो सारी फैसिलिटीज़ आप सभी को प्रोवाइड कराई जाएंगी बिल्कुल NIA की तरह। जब आप मूल विभाग में वापस आ जाएंगे, यानी UP POLICE में जब आप वापस आ जाएंगे, तो दोबारा से आपके वही सैलरी भत्ते स्टार्ट हो जाएंगे जो कि आपको UP POLICE में मिलने थे, और सीनियरिटी के हिसाब से आपको वही सैलरी भत्ते वगैरह सारी चीज़ें दी जाती हैं। तो डेपुटेशन का तरीका जो है I hope कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसके लिए मांग आती है और उस मांग के ही अकॉर्डिंग हमसे आवेदन मांगे जाते हैं, और जो भी उसके लिए आवेदन करता है उसकी छटनी की जाती है। हज़ारों लोग आवेदन करते हैं लेकिन रिक्तियां कम होती हैं, तो इसी की वजह से उनकी संख्या भी कम हो जाती है। उसमें कुछ कंडीशन अप्लाई होती हैं, कंडीशन के बारे में मैं अलग से डिटेल वीडियो बना दूंगा जिसमें आप सभी को पता चल जाएगा। जैसे कि लास्ट बार आपने देखा होगा, जैसे कि जेल विभाग के लिए प्रतिनियुक्ति पर उन्होंने कुछ समय के लिए मांगा था उत्तर प्रदेश में ही कि पीएसी के जितने बार अभ्यर्थी हैं उनमें से अगर कोई भी आवेदन करना चाहता है, यानी जेल पुलिस में जाना चाहता है, तो वो उसके लिए प्रार्थना पत्र दे सकता था। फिर उसके बाद उसकी नियुक्ति तीन साल के लिए जेल पुलिस में हो जाएगी।
तो इसी तरीके से आप अन्य विभागों में जा सकते हैं, NSG हुआ, NIA हुआ, CBI हुआ और भी अन्य ऐसे बहुत सारे विभाग हैं जिनमें आप जा सकते हैं अपनी सुविधा अनुसार। तो इसकी मांग आती रहती है समय समय पर, जब भी, भी मांग आती है तो विभाग के द्वारा आप सभी को अपडेट करा दिया जाता है। तो याद रखिएगा कि जब भी, भी आप किसी भी विभाग में जाएंगे तो वहीं के सैलरी भत्ते और वहाँ की जो भी फैसिलिटीज़ होंगी वो आप सभी को प्रोवाइड कराई जाती हैं। लेकिन लौटने के बाद वो आपको जितने बार भत्ते वगैरह होते हैं वो सारी चीज़ें छूट के आपके मूल जो विभाग में होते हैं वही सारी चीज़ें, वही फैसिलिटीज़ आपकी स्टार्ट हो जाती हैं। हालांकि एक आपको एक्सेप्शन और बता देता हूँ, बहुत सारी कंडीशन में तो आप वापस आते ही हैं, लेकिन एक आध कंडीशन ऐसी भी होती है कि आप उस विभाग में बने रह सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए आपने NIA NSG कोई भी ज्वाइन किया और ज्वाइन करने के बाद, हालांकि NIA जैसी एजेंसी जो जांच एजेंसी होती है उनमें ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो वहाँ पे आपने आवेदन किया, आपको प्रतिनियुक्ति के लिए वहाँ पे रख लिया जाता है तीन साल के लिए। तीन साल के बाद आप एक्सटेंशन लेते हैं और आपको एक्सटेंशन मिल जाता है। इस तरीके से आपने वहाँ पे पाँच साल गुजारी और उसके बाद वहाँ पे भर्ती आती है। अगर भर्ती में अगर वहाँ के अधिकारी लोग चाहें, अगर वहाँ का डिपार्टमेंट चाहे तो आपको परमानेंट नियुक्ति भी वहाँ पे मिल सकती है। परमानेंट नियुक्ति में होता क्या है कि जब आपको परमानेंट वहाँ पे नियुक्ति होती है, आप उसके लिए आवेदन करते हैं और आपकी परमानेंट नियुक्ति वहाँ पे हो जाती है। तो जो आपका विभाग है जहाँ आपका डेपुटेशन पे आप गए थे, तो आप UP POLICE में थे, आपका परमानेंट जो डिपार्टमेंट था वो UP POLICE था, लेकिन आपने NIA में डेपुटेशन पे गए तो NIA वाले क्या करेंगे, NIA वाले UP POLICE को एनओसी भेजेंगे, यानी उनसे अनापत्ति पत्र लेंगे, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। जब आपका विभाग नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे देगा तो आपकी जो औपचारिकताएं हैं वो पूरी होने के बाद आपको NIA में परमानेंट नियुक्ति दे, दे दी जाती है। तो इस तरी-, इसी तरीके से कुछ और भी विभाग हैं जिनमें इस तरीके की प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें, जो भी डाउट थे आपके, सभी डाउट यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। जो भी लोग जानना चाहते थे STF, ATS वगैरह कैसे Join कर सकते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश पदोन्नति भर्ती बोर्ड है तो वहाँ पे भी आप इस तरीके से जा सकते हैं। LIU का मैंने आप सभी को बता दिया, अन्य और विभागों में भी मांग आती है तो उसी तरीके से आपको भर्ती होना होता है। तो ये सभी अपॉर्चुनिटी सभी के लिए मैक्सिमम मिलती हैं। कुछ में आपकी पीएससी को प्राथमिकता दी जाती है और कुछ में आपकी सिविल पुलिस को प्राथमिकता दी जाती है। मैक्सिमम सभी में, हालांकि सभी लोग आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कुछ में किसी को ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आया होगा और सारे जो भी डाउट आपके होंगे वो सभी क्लियर हो गए होंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसी अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।